Welcome to my channel. आज मैं आपको 42 यानी कि 21 साइज़ का बेल्ट ब्लाउज़ की कटिंग करना बताऊंगी। ये मैंने एक मीटर कपड़ा लिया है। ये नाप है मेरे पास। इसको आपको बराबर से ऐसे फैलाना है। सबसे पहले इसमें लंबाई नापी जाएगी, उसके बाद चौड़ाई नापी जाएगी। लंबाई इसकी चौदह इंच है, चौड़ाई इसकी इक्कीस इंच। अब कपड़े को ऐसे खोलना है, ऐसे खोल के इसको आपको बराबर से ऐसे फैलाना है। अब कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है कि नीचे वाला पल्ला ऊपर के पल्ले से एक इंच बड़ा रहे। जो पल्ला बड़ा रहेगा वो आगे का पल्ला रहेगा और जो छोटा पल्ला है वो पीछे का पल्ला रहेगा। मैं नाप में आपको दिखा रही हूँ। ये चौड़ाई 21 इंच है। अब दो इंच आपको इधर बढ़ाना है मार्जिन के लिए और दो इंच इधर बढ़ाना है चौड़ाई से। अब 25 इंच पे निशान लगाना है। ये चौड़ाई का मैंने 25 इंच पे निशान लगा लिया है। अब कपड़े को ऐसे फोल्ड किया जाएगा। अब लंबाई का निशान लगाया जाएगा। लंबाई चौदह इंच है तो दो इंच मैं मार्जिन के लिए ले रही हूँ। पीछे के पल्ले से दो इंच बढ़ा के निशान लगाया जाएगा लंबाई का। सोलह इंच पे लंबाई का निशान लगा रही हूँ। अब ऐसे सीधी लाइन खींच ली जाएगी। अब इसमें कंधे का निशान लगेगा। कंधे का निशान मैं साढ़े छः इंच पे लगा रही हूँ। अब इधर आर्म होल का निशान लगेगा। आर्म होल का निशान भी मैं साढ़े छः इंच पे लगा रही हूँ। अब इसको स्क्वायर शेप में बनाना है। स्क्वायर शेप में बनाने के बाद गोल बनाना है। जैसे मैं गोल कर रही हूँ ऐसे ही आपको भी गोल निशान बनाना है। अब इसमें गले का निशान लगेगा। गले का निशान मैं सवा तीन इंच पे लगा रही हूँ।
अब इधर से मैं साढ़े छः इंच पे निशान लगा रही हूँ गले का। अब इसको भी स्क्वायर शेप में देने के बाद गोल किया जाएगा। गले का निशान जितना छोटा बड़ा आपको लगाना हो उस हिसाब से आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। अब इसकी कटिंग की जाएगी। जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ, ऐसे ही आपको अपने कपड़े में कटिंग करनी है। अब इसमें जो छोटा पल्ला है वो पीछे का पल्ला है, जो बड़ा पल्ला है वो आगे का पल्ला है। देखिए ये छोटा पल्ला है, ये पीछे का पल्ला है। अब इसमें गले का निशान लगेगा। आपको नाप में ऐसा फैलाना है बराबर से। अब गले की लंबाई नापनी है। गले की लंबाई इसमें साढ़े सात इंच है। अब साढ़े सात इंच पे ऐसे निशान लगाना है। अब इसको गोल करना है। अब इसकी कटिंग की जाएगी। अब पीछे प्लेट का निशान लगेगा इसमें। प्लेट का निशान आपको इधर से पाँच इंच लगाना है। ये पाँच इंच पे निशान लग गया है। अब ऐसे सीधा आपको छः इंच पे निशान लगाना है। अब ये कट कर दिया जाएगा थोड़ा सा कैंची से। अब दूसरी तरफ़ भी ऐसे छः इंच पे निशान लगाना है। अब आगे के पल्ले में निशान लगेगा। इसको बराबर से ऐसे मोड़ना है। पहले इसमें बेल्ट का निशान लगेगा, उसके बाद डॉट का निशान लगेगा। बेल्ट का निशान मैं तेरह इंच पे लगा रही हूँ। अब नीचे मोड़ने के लिए डेढ़ इंच लेकर निशान लगाना है ऐसे सीधा। अब तेरह इंच पे मैंने जो निशान लगाया है, ऐसे सीधी लाइन खींचनी है। अब जितनी इसकी चौड़ाई है, उसका आधे पे निशान लगाना है। चौड़ाई इसकी साढ़े बारह इंच है तो मैं इस पर सवा छः इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ। अब इधर से एक इंच पे निशान लगाना है। अब इसको ऐसा गोल करना है। अब ये पट्टी का निशान लग गया है। अब इसकी कटिंग की जाएगी।
ये बेल्ट पट्टी कट गई है, इधर से भी कट कर लिया जाएगा। अब इधर से आधा इंच निशान लगा के गोल करना है, इससे बाजू की फिटिंग अच्छी आती है। अब इसको कट करना है। अब इसमें डॉट का निशान लगेगा। इंची टेप ऐसे ऊपर रखना है, ऊपर रखने के बाद साढ़े दस इंच पे निशान लगाना है। इधर से साढ़े चार इंच होना चाहिए और ऊपर से साढ़े दस इंच होना चाहिए। अब आपको ऐसे निशान लगाना है, इसको ऐसे निशान लगाना है, इसको ऐसे निशान लगाना है। इधर सीधा निशान रहेगा और इधर थोड़ा सा तिरछा निशान रहेगा। जैसे मैं निशान लगा रही हूँ ऐसे ही आपको भी अपने कपड़े में निशान लगाना है। अब दूसरी तरफ निशान लगाना है, जैसे मैं निशान लगा रही हूँ ऐसे दूसरी तरफ भी निशान लगाना है। अब निशान को निशान से मिलाना है ऐसे। अब इसमें निशान लग गया है। अब बाजू की कटिंग की जाएगी। पहले इसमें बाजू की लंबाई नापी जाएगी। लंबाई नौ इंच है, चौड़ाई आठ इंच है। ये बचा हुआ कपड़ा है। अब इसको बराबर से ऐसे फैलाना है आपको, फिर इसको ऐसे फोल्ड करना है।
लंबाई नाप में नौ इंच है तो आपको दो इंच लंबाई बढ़ानी है सिलाई के लिए। ग्यारह इंच लंबाई करनी है, लेकिन इसमें कपड़े में दस इंच लंबाई हो रही है तो इसमें एक इंच पट्टी जोड़कर आगे लंबाई बढ़ानी है। ये देखिए, इस कपड़े की लंबाई दस इंच हो रही है। मैं डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी काटूँगी, काट के इसमें आगे जोड़ के लंबाई बढ़ाऊँगी। चौड़ाई नाप में आठ इंच है तो डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ली जाएगी। साढ़े नौ इंच पे चौड़ाई का निशान लगेगा। ये कपड़ा देखिए साढ़े नौ इंच है। अब इधर से साढ़े तीन इंच में मैं निशान लगा रही हूँ ऐसे। अब इसको गोल किया जाएगा ऐसे। अब ये आस्तीन की मोहरी नापी जाएगी। मोहरी जितनी भी रहती है उससे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए निशान लगाया जाता है। अब इसको ऐसे मिला लिया जाएगा। अब इसकी कटिंग की जाएगी। अब इसमें आगे ऐसे आधा इंच गोल निशान बनाना है। अब इसकी कटिंग की जाएगी। इसमें दो पल्ला लेकर तब कटिंग की जाएगी। ये ऐसे आपके दो, आपको दो पल्ले लेने हैं ऐसे। उसके बाद कट करना है। ये देखिए बाजू कट गई है। अब पूरे ब्लाउज की कटिंग हो गई है। ऐसे ही आपको भी अपने ब्लाउज की कटिंग करनी है।